हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र 2024 में बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं, उन सभी छात्रों के लिए एक प्रकार का जो गणित का पेपर वायरल हुआ है, इसका यहाँ पे हल कराने वाले हैं। ये पेपर आपका 27 फरवरी को, ठीक है, 27 फरवरी को जो आपका गणित का पेपर होने वाला है, उसमें मैक्सिमम सवाल इस पेपर से आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। ये पेपर का जो सेट है 822 जेड जेड है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पेपर को हल करने के लिए जो समय मिलता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय रहेगा और जो पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का होने वाला है। इसके यहाँ पे कुछ निर्देश दिए गए हैं जिसको आपको पहले से जानना जरूरी है। देखिए, पहला निर्देश क्या है आपके लिए कि पंद्रह मिनट तक क्या होता है कि आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय दिया जाता है। इसमें सभी प्रश्न करना आपके लिए अनिवार्य होता है, ठीक है। प्रश्न के दो खंड दो खंड हैं। खंड अ में क्या होगा कि 20 अंक का 20 बहुविकल्पी प्रश्न होगा, जिसका उत्तर आपको क्या करना रहेगा, ओ एम आर सीट पर देना रहेगा, ठीक है। चलिए अगले निर्देश को देख लेते हैं। देखिए अगला निर्देश क्या है कि जो ओ एम आर सीट पर जब एक बार आप आंसर दे देंगे तो आंसर देने के बाद ओ एम आर सीट पर आपको किसी प्रकार का काट पीट नहीं करना है, ना इरेजर का प्रयोग ना वाइटनर का प्रयोग नहीं करना रहता है, ठीक है। इसीलिए सोच समझ के ओ एम आर सीट को आप भरिएगा। खंड ब रहेगा पचास अंक का वर्णात्मक प्रश्न रहता है, ठीक है, जिसे आपको उत्तर पुस्तिका पे देना रहता है। खंड ब में टोटल कितने प्रश्न रहेंगे, आपके पांच प्रश्न रहेंगे। प्रत्येक प्रश्न के प्रारंभ में स्पष्ट लिख दिया गया है उसके कितने खंड करने होंगे, तो आप जब भी कोई प्रश्न कीजिएगा तो उसके खंड को जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न के अंक उसके सम्मुख अंकित रहेंगे। प्रथम प्रश्न पत्र से आरंभ कीजिए और अंत तक करते जाइए। उस प्रश्न पर समय आपको नष्ट नहीं करना जिस प्रश्न का आंसर आपको नहीं आ रहा हो। इसके कुछ निर्देश दिए रहते हैं, आपको जब पेपर मिलेगा तो आपको उस समय इस प्रकार से निर्देश पढ़ने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो आप इस निर्देश को पहले से जानते रहिए। चलिए यहाँ पे देखिए आपका खंड अ स्टार्ट होता है, ठीक है, जहाँ से आप सभी को पूरा सिंपल तरीका से आपको बहुविकल्पी प्रश्न बताने वाले हैं और साथ में लॉन्ग क्वेश्चन भी बताएंगे। देखिए यहाँ पे लिखा है बहुविकल्पी प्रश्न। पहला प्रश्न है कि द्विघात समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस चार बराबर जीरो का विविक्तिकर होगा। प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का होने वाला है। अब देखिए इस प्रश्न को आप कैसे हल करेंगे, बहुत सिंपल तरीका से हल करके बताएंगे आप सभी को, बस आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा।
देखिए यहाँ पे जब विविक्तकर पूछेगा तो विविक्तकर बराबर क्या होता है कि विविक्तकर को डी से दिखाते हैं और डी बराबर फार्मूला होता है B square minus four A C, ये फार्मूला होता है। यहाँ पे देखिए ये जो होता है यक्स स्क्वायर के बगल में जो होता है ए का मान होता है, यक्स का जो गुणांक होता है बी का मान होता है, ये सी का मान होता है। आपको क्या करना है, बस यहाँ पे मान रखना है। बी का मान कितना है, माइनस छः, छः का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए का मान कितना है तीन कर लीजिए और सी का मान कितना है चार हो तो चार कर लीजिए। माइनस छः के स्क्वायर करेंगे कितना होगा, छत्तीस होगा, माइनस चार तीन बारह, ठीक है, बारह चौको अड़तालीस, कितना हो जाएगा अड़तालीस। अब अड़तालीस में छत्तीस घटाएंगे तो माइनस बारह हो जाएगा, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, विविक्त कर माइनस बारह हो जाएगा। तो देखिए ऑप्शन जब ध्यान से देखेंगे तो डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से आ रहा हो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में साथ में लिखते रहें, ठीक है। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि समीकरण तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर छः, तो वाई बराबर जीरो का हल होगा। यहाँ पे y बराबर जीरो दिया है तो इसका हल पूछ रहा है कि क्या होगा। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ये एकदम सिंपल रहता है, इसको तो लगाना और ज़्यादा सिंपल होता है सवाल को, ठीक है। देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे लिखा है तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर छः, यहाँ y का मान जीरो दिया है तो यहाँ जहाँ पे y लिखा है वहाँ पे जीरो रख के हल कर लीजिए। देखिए तीन एक्स प्लस दो गुणे y की जगह कितना है जीरो रखिए बराबर छः कर लीजिए। यहाँ पे हुआ तीन एक्स, यहाँ जीरो करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा बराबर छः, तो तीन एक्स बराबर कितना होगा छः होगा। तो एक्स का मान ज्ञात करना है तो छः बटा के गुणा में तीन को पक्षांतर करें, तीन के तीन दिनों के छः, यक्स का मान कितना आया दो आया। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ कि यक्स बराबर दो हुआ और y बराबर जीरो, तो इसका मतलब आंसर होगा दो कामा जीरो। क्या होगा दो कामा जीरो। तो चलिए दो कामा जीरो देखते हैं कहाँ पे है। देखिए अब ऑप्शन को लगाते समय ध्यान दीजिएगा, आपका दिया है दो कामा जीरो दिया है, जीरो कामा दो दिया है। तो पहले जब भी लिखा जाता है तो पहले यक्स का मान लिखा जाता है, फिर उसके बाद y का मान लिखा जाता है। तो यक्स का मान आपका अभी हल किए हैं तो दो आया है और y का मान जीरो है। तो इस प्रकार से आंसर क्या होगा दो कामा जीरो, तो इसका सही जवाब क्या होगा ए वाला ऑप्शन सही होगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था, तो ऑप्शन को लगाते समय ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका तीसरा नंबर का सवाल क्या है, यदि बिंदुओं ए माइनस चार कामा दो तथा बी का दिया पाँच कामा छः को जोड़ने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु ए बटा के चार कामा ए बटा ए बटा के आठ कामा चार है, तो ए का मान यहाँ पे पूछ रहा है क्या होगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि दिया है मध्य बिंदु, ये क्या है मध्य बिंदु। तो यहाँ पे देखिए मध्य बिंदु बराबर फार्मूला क्या होता है, मध्य एकदम विस्तार से समझिए, मध्य बिंदु बराबर फार्मूला आपका क्या होता है, तो मध्य बिंदु एक्स कामा वाई बराबर फार्मूला आपका हो जाता है x one plus x two बटा के दो comma y one plus y two बटा के दो, ये फार्मूला होता है। अब देखिए यहाँ पे मध्य बिंदु दिया है कितना, ए बटा के आठ, तो यहाँ पे लिखेंगे मध्य बिंदु की जगह ए बटा के आठ कामा चार कोष्टक बंद बराबर। ये देखिए पहला यक्स वन का मान होता है, ये वाई वन होता है, ये यक्स टू होता है, ये वाई टू होता है। अब मान रख लीजिए, यक्स वन का मान माइनस चार है तो माइनस चार कीजिए, यक्स टू का मान पाँच है तो प्लस पाँच कर लीजिए और बटा के दो कर लीजिए, कामा वाई वन का मान दो है तो दो कीजिए, वाई टू का मान कितना छः है तो प्लस छः बटा के दो कर लीजिए, अपान कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ए बटा के आठ दिया है, कामा चार है, और यहाँ पे कितना है, जब पाँच में चार घटाएंगे तो एक, एक बटा के दो कामा चार, ये कितना अच्छा दो, आठ बटा के दो हो जाएगा। अब यहाँ पे बस समझना क्या आपको है, यहाँ पे सवाल में ए का मान ज्ञात करना है, तो ए का मान ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, यक्स का यक्स से वाई का वाई से तुलना कर देंगे। देखिए ये यक्स का मान होता है तो ये वाई का, इधर भी ये यक्स का मान आया है, ये वाई का है, तो यक्स से यक्स का तुलना कर देंगे। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए बटा के जो आठ होगा किसके बराबर होगा, एक बटा के दो के बराबर, बस ले लेना। अब इसी को हल कर लेना है। देखिए आप क्या करेंगे, तिर्यक गुणा कर लीजिए। देखिए ए यहाँ पर रहने दीजिए, इसलिए ए का मान ज्ञात करना है, आठ का गुणा एक में कर लीजिए तो आठ का गुणा एक में करेंगे आठ बटा के दो हो जाएगा। ए बराबर कितना हो जाएगा, दो एक दो चौको आठ, तो ए बराबर चार। इस प्रकार से इस प्रश्न को हल करना था। ए बराबर आपका क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। बस समझना क्या था कि आपको यहाँ पे बस समझना था कि यक्स से यक्स का तुलना करेंगे, ये इसका इसके साथ तुलना कर लेंगे तो इसका बस हल करके निकाल लेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से सवाल को हल करना रहता है। चलिए ऑप्शन को देखते हैं। देखिए ए बराबर चार प्लस में आया है, देखिए प्लस में आया है, इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। यहाँ प्लस चार दिया, यहाँ माइनस चार दिया, तो माइनस वाला मत लगाइएगा, आप प्लस वाला लगा लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, चौथा नंबर का, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। यदि त्रिभुज ए बी सी में ए बी जो दिया है छः कड़ी में तीन सेंटीमीटर, ए सी बारह सेंटीमीटर और बी सी छः सेंटीमीटर है, तो कोण बी का मान पूछ रहा है। देखिए इस प्रकार जब भी आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल आएगा तो आप इस सवाल को बिना लगाए भी आप आंसर बता सकते हैं। कैसे बताएंगे कि जब ए की ए बी का मान छः कड़ी में तीन, ए सी का मान बारह और बी सी का मान छः दिया हो और इसमें से कोण पूछ रहा हो तो उस समय आपका हमेशा नब्बे अंश ही होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आप इसका आंसर चेक करना होगा तो देखिए कैसे चेक कर सकते हैं। चेक करने के लिए बस क्या करेंगे, इसमें जो सबसे बड़ी भुजा दिया रहेगा, यानी देखिए इसमें सबसे बड़ी भुजा क्या है, बारह है, तो बारह के स्क्वायर कीजिएगा और यहाँ पे क्या कीजिएगा कि जो छोटी जो दो, दो भुजा आपकी बचेगा शेष, तो उसको क्या कीजिए, छः कड़ी में तीन का स्क्वायर करके छः का स्क्वायर करके जोड़ लीजिएगा। और देखिए दोनों पक्ष जब बराबर हो जाएगा, ये पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर बराबर होता है।
आप सभी को पता है कि पाइथागोरस प्रमेय जो होता है हमेशा समकोण त्रिभुज में ही लागू होता है, इसलिए कोण बी बराबर कितना हो जाएगा, हमेशा नब्बे अंश हो जाएगा। ठीक है, इसको हल करके देखिए कि इतना आ रहा है कि नहीं, दोनों पक्ष बराबर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। देखिए बारह के स्क्वायर करेंगे एक सौ चौवालीस होगा, यहाँ पे स्क्वायर देखिए करें छः का स्क्वायर छत्तीस होगा, छत्तीस का स्क्वायर और ये कड़ी तीन का स्क्वायर करेंगे तीन होगा। तो देखिए यहाँ पे छत्तीस हुआ और कड़ी तीन का करेंगे तो तीन होगा। अब तीन का गुणा कर लीजिए, देखिए तीन चौक तीन छः के अट्ठारह, तितली के नौ दस, कुल मिला के एक सौ आठ आया। छः का स्क्वायर करेंगे छः छः के छत्तीस हो जाएगा, तो एक सौ चौवालीस बराबर, देखिए इसको जोड़ेंगे तो एक सौ चौवालीस। देखिए दोनों पक्ष बराबर आया कि नहीं बराबर आया, ये दोनों पक्ष जब बराबर हो जाएगा तो ये यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय से ये दोनों पक्ष बराबर है। तो आपको इतना हल करने की जरूरत नहीं है, जब भी ऐसा सवाल पूछेगा तो वहाँ पे हमेशा नब्बे अंश वाला ही ऑप्शन आप ट्रिक कर लीजिएगा, आपका हमेशा आंसर सही होगा। ठीक है, अगला देखिए पांचवा नंबर का सवाल, वह बड़ी से बड़ी संख्या जिसमें 125, 70 को विभाजित करने पर शेषफल क्रमशः में आठ और पाँच प्राप्त होता है, तो संख्या यहाँ पे बताना है। देखिए आपको यदि आंसर पता होगा तो आप तुरंत आंसर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अब देखिए इस सवाल को लगाएंगे कैसे, यहाँ पे दिया है बड़ी से बड़ी संख्या पूछ रहा है, तो बड़ी से बड़ी संख्या का मतलब होता है कि आपको हमेशा क्या निकालना होता है, एच सी एफ निकालना होता है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जब भी सवाल में आपको बड़ी से बड़ी संख्या कहेगा तो एच सी एफ निकालना होता है, लेकिन यहाँ क्रमशः शेषफल दिया है, तो यानी कि 125 में से क्या करेंगे, आठ को घटाएंगे, तो 125 में से आठ घटा लीजिए, कितना हो जाएगा आपका, ठीक है, तो पंद्रह में से आठ गया सात, मतलब एक सौ सत्रह हो जाएगा। ठीक, एक सौ सत्रह होगा। इस तरह सत्तर में से पाँच घटाएंगे, माइनस पाँच घटा लीजिए, कितना हो जाएगा पैंसठ। ठीक है, अब देखिए इस सवाल को एच सी एफ निकाल भी सकते हैं, या इसके अलावा क्या कर सकते हैं कि इसमें से देखेंगे कि ऐसी कौन सी संख्या है चारों ऑप्शन में कि जिसका भाग देने पे एक सौ सत्रह कट रहा है और पैंसठ भी कट रहा है। जैसे देखिए यहाँ से पंद्रह का भाग देंगे तो कटेगा नहीं, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन नहीं हो सकता है। सत्रह का भाग देंगे तो दोनों संख्या नहीं कटेगा, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। चौदह का भाग देंगे तो नहीं कटेगा, लेकिन तेरह का भाग देंगे तो तेरह नौ एक सौ सत्रह, तेरह पाँच पैंसठ, तो जिस संख्या से दोनों संख्या कटने लगेगा तो वही आपका आंसर हो जाएगा। तो इसका सही जो है बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो बिना लगाए भी इसको आप लगा सकते हैं, लेकिन इस सवाल को आप लगाना चाहे तो कैसे लगाएंगे, तो देखिए जब आप इसका एच सी एफ निकालेंगे तो देखिए पैंसठ का चलिए गुणनखंड कीजिए, जब पैंसठ का गुणनखंड करेंगे तो कितना होगा, तेरह पाँच पैंसठ, यानी पाँच गुणे तेरह होगा, तेरह पाँच पैंसठ हो जाएगा। इसी तरह एक सौ सत्रह का गुणनखंड कर लीजिए तो तेरह नवा एक सौ सत्रह, यानी तीन गुणे तीन गुणे तेरह होगा। एच सी एफ का मतलब ये होता है, जब एच सी एफ निकाला जाता है इसका, तो एच सी एफ का मतलब होता है कि जो दोनों में कॉमन होता है वही इसका एच सी एफ होता है। दोनों में कॉमन तेरह है तो इसका एच सी एफ कितना हो जाएगा, तेरह होगा।
आपको ट्रिक से भी बता दिए, आपको ऐसे भी बता दें, जैसे आपको समझ में आ रहा होगा उस विधि से आप इस सवाल को लगा लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का छठवां नंबर का सवाल है। यदि समीकरण x square plus k x minus छः बराबर जीरो का एक मूल माइनस दो है तो के का मान यहाँ पे पूछ रहा है। जब भी ऐसा सवाल आपसे पूछे तो आपको बस करना क्या है कि जो एक मूल यहाँ पे दिया रहा था इसका मतलब होता है ये यक्स का मान दिया है। तो जो यहाँ पे आपका समीकरण दिया रहेगा जैसे x square plus k x minus छः बराबर जीरो दिया है, यहाँ पे क्या करेंगे यक्स के जगह पे माइनस दो रख के बस हल कर लेंगे। तो चलिए हल करते हैं। माइनस दो का स्क्वायर प्लस के गुणे माइनस दो और माइनस छः बराबर जीरो, इसी को हल करके आप के का मान ज्ञात कर लीजिए। देखिए माइनस दो का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा, इसका गुणा करेंगे माइनस दो के होगा, ये माइनस छः बराबर जीरो है। देखिए छः में से चार घटाएंगे तो कितना बचेगा माइनस दो और माइनस दो के बराबर कितना हो जाएगा जीरो। अब माइनस दो के को पक्षांतर कर लीजिए, तो देखिए माइनस दो ये पक्षांतर करेंगे तो दो के हो जाएगा। अब देखिए दो को पक्षांतर कर ले माइनस दो बटा के दो ये के हो जाएगा। देखिए दो से दो कट गया, माइनस एक बराबर के, यानी के का मान कितना आया आपका माइनस एक आया। तो ऑप्शन में चलिए देखिए माइनस एक कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में देखिए माइनस एक ये दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल क्या है, सातवां नंबर का ध्यान दीजिए। यदि समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 12 सेंटीमीटर और 16 सेंटीमीटर है तो इस समचतुर्भुज की भुजा की लंबाई क्या होगी। यहाँ पे लंबाई पूछ रहा है कि समचतुर्भुज की भुजा की लंबाई क्या होगी। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल होता है। पहले समचतुर्भुज बनाइए, होता क्या देखिए समचतुर्भुज ये होता है आपका, ठीक है। समचतुर्भुज में क्या होता है कि इसकी सभी भुजाएं आपस में बराबर होती है। देखिए ये विकर्ण होता है, बस यहीं पे आपको समझना है, ये विकर्ण जब आपस में मिलाया जाता है तो एक दूसरे को 90 अंश पे प्रतिच्छेद करता है। कितने अंश पे, 90 अंश पे। यहाँ पे विकर्ण दिया है कि यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा विकर्ण कितना है 12 सेंटीमीटर, तो यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा 12 है। तो एक दूसरे को विकर्ण समद्विभाजित भी करता है, तो ये 12 है तो इसका आधा कितना हो जाएगा 12 का आधा ये 6 हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह ये यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा 16 है तो इसका आधा 16 का आधा कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे समचतुर्भुज की भुजा पूछ रहा है, मतलब ये पूछ रहा है। तो देखिए आपको क्या करना है कि ये आपका 90 अंश बन रहा है इसमें, तो जब 90 अंश बन रहा है तो इसमें क्या होगा पाइथागोरस प्रमेय लगा लीजिएगा। तो देखिए ये कर्ण हो जाएगा आपका, ये कर्ण हो जाएगा 90 अंश के सामने की भुजा हमेशा कर्ण होता है। इन दोनों में से इसको लंब ले लीजिएगा, ये आधार ले लीजिएगा, ठीक है, ये लेने के ऊपर होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर कर लीजिए, बस आंसर आ जाएगा आपका। देखिए आधार कितना माने आठ, आठ का स्क्वायर कीजिए, लंब कितना है छः, छः का स्क्वायर कर लीजिए, आठ का स्क्वायर चौंसठ, छः का स्क्वायर छत्तीस, जोड़ेंगे सौ हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर यदि आप किए तो कितने के बराबर है, कर्ण का स्क्वायर। स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का रूट ले लीजिए, तो कर्ण बराबर कितना हो जाएगा आपका, कर्ण बराबर हो जाएगा आपका दस। यहाँ पे चलिए ऑप्शन देखिए दस कहाँ पे दिया है, देखिए ऑप्शन जब देखेंगे तो बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो जैसे समझाएं इसी तरह सवाल को आप लगाइएगा, ठीक है, सिंपल तरीका से आप लगा सकते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है आठवां नंबर का। यदि साइन थीटा बराबर कास थीटा, ये दिया है कि जो थीटा का मान है जीरो अंश और नब्बे अंश के बीच में हो, तो थीटा का मान पूछ रहा है कि थीटा का मान क्या होगा। देखिए ये सवाल बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, जब भी ऐसा सवाल पूछे तो आपको इसको लगाने की ज़रूरत नहीं है। साइन थीटा और कॉस थीटा का मान आपका जो बराबर होता है हमेशा पैंतालीस अंश पे बराबर होता है, इसको भी न लगाए आप ऑप्शन लगा सकते थे, लेकिन इस सवाल को यदि आपको लगाना होगा तो कैसे आप समझेंगे, तो देखिए आपको समझा देते हैं। देखिए यहाँ पे दिया है कि साइन थीटा बराबर दिया है आपका कितना, कॉस थीटा, कॉस थीटा पक्षांतर करेंगे, साइन थीटा पक्षांतर बटा में कॉस थीटा हो जाएगा और बराबर यहाँ कुछ नहीं बचेगा तो एक बचेगा। साइन थीटा बटा कॉस थीटा क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, और टेन थीटा बराबर एक। चलिए टेन थीटा, अब बताइए टेन कितने का अंश का मान एक होता है, तो आप सभी को पता है कि टेन पैंतालीस अंश का मान एक होता है, तो एक के जगह पर हम टेन पैंतालीस अंश रख सकते हैं। टेन से टेन हट जाता है तो थीटा बराबर कितना आया, पैंतालीस अंश। तो आपको स्टार्टिंग में ही बता देंगे जब ऐसा सवाल पूछे आपसे तो इस सवाल को आपको लगाने की जरूरत नहीं है, सीधे आंसर बताइए साइन थीटा और कॉस थीटा बराबर, तो इसका आंसर आपको सीधे पैंतालीस अंश होता है। अगला सवाल देखिए ध्यान से, क्या है आपका अगला सवाल, संख्या 144 के अभाज्य गुणनखंडों के घातों का योगफल पूछ रहा है कि घातों का योगफल कितना होगा। तो पहले 144 का अभाज्य गुणनखंड कीजिए, तो पहले देखिए संख्या कितना से कटेगा, दो से कटेगा ना, दो सात चौदह, दो दूना के चार, फिर दो से कटेगा छत्तीस बार में, फिर दो से कटेगा अट्ठारह बार में, फिर दो से कटेगा नौ बार में, फिर तीन से कटेगा दो बार में, तितली के नौ तीन बार में, फिर तीन से एक बार में। अब देखिए इसको लिखना रहेगा तो आप कैसे लिखेंगे, दो, देखिए दो कितने बार है, एक दो तीन चार, यानी दो पे चार घात और गुणे तीन, तीन देखिए कितने बार है, दो बार, दो बार हो गया। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि गुण गुणनखंडों के घातों का योगफल, तो घात में चार है और दो है, तो चार और दो क्या कीजिए, जोड़ दीजिए, चार दो छः, तो घातों का योगफल कितना हुआ, छः हुआ ना। यहाँ पे देख लीजिए घातों का योगफल कितना आया आपका, छः आया। इसका सही जवाब क्या होगा, छः होगा। तो चलिए देखिए ऑप्शन छः कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन यहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था।
अगला दसवां नंबर का देखिए कि बिंदु माइनस तीन कमा पाँच की वाई अक्ष से दूरी पूछ रहा है कि वाई अक्ष से दूरी क्या होगा। देखिए यहाँ पे ये यक्स का मान होता है, ये वाई का मान होता है, आप सभी को पता है। यक्स वाई अक्ष से जब दूरी पूछता है तो हमेशा यक्स का मान बताते हैं। यहाँ यक्स का मान कितना दिया, माइनस तीन दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसको बिना लगाए तो ट्रिक से लगता है, बहुत सिंपल तरीका से सवाल लगता है, ये कई बार सवाल आपको बता भी दिए हैं। अगला ग्यारह नंबर का देखिए, साइन पंद्रह अंश बटा के कास पचहत्तर अंश, ये बहुविकल्पी के रूप में पूछे तो इस सवाल को आपको लगाने की जरूरत नहीं है, बस आपको बस एक चीज़ ध्यान देना है, ये साइन का दिया, बस इन दोनों कोणों का जोड़ लीजिएगा। जैसे पंद्रह में पचहत्तर जोड़ेंगे तो कितना आएगा, नब्बे आएगा। जैसे इन दोनों कोणों का योग नब्बे अंश आएगा तो ये बटा में लिखा रहे तो इसका मान हमेशा एक होता है। बस आपको कुछ नहीं करना है, इसको हल भी नहीं करना है, सीधा आप आंसर लगाएंगे कितना होगा, एक हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर जो बारह नंबर का सवाल है, देखिए इसको कैसे लगाएंगे आप। देखिए सवाल में बारह नंबर जो है, निम्नलिखित सारणी का माध्य होगा, यानी यहाँ पे वर्ग अंतराल दिया है, बारंबारता दिया है, इसका माध्य पूछ रहा है। तो देखिए इस सवाल को लगाने के लिए कैसे लगाएंगे आप, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। आपको यहाँ पे देखिए पहले इस सवाल को इस रूप में लिखना पड़ेगा। देखिए हम पहले से लिखे हैं जिससे आपको कम समय में सवाल लग जाए। वर्ग अंतराल को इस प्रकार से लिखिएगा और इधर ये बारंबारता लिख लीजिएगा। अगला स्टेप में क्या करना रहता है कि आपको मध्य बिंदु ज्ञात करना पड़ेगा। मध्य बिंदु का मतलब होता है कि इन दोनों का योग करके, यानी कि जीरो प्लस दस बटा के दो करेंगे, यानी कितना हो जाएगा दस बटा के दो, और कितना हो दो पाँच दस हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या करना है कि अब इसके बीच में अब वर्ग अंतराल देखिए इसमें से घटाएंगे तो दस आएगा, दस दस का अंतर है सब में, तो जो यहाँ पे मान आया सब में दस दस जोड़ते चले जाइए। तो देखिए पाँच में दस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका पंद्रह होगा। अब पंद्रह में दस जोड़ लीजिए तो पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस में दस जोड़िए तो कितना हो जाएगा पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस में दस जोड़िए पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से जितना वर्ग अंतराल रहता है एक निकाल लीजिए, सब में उतने जो जितना वर्ग अंतराल रहता है सब में जोड़ते चले आइएगा आगे, ठीक है। अब देखिए जब माध्य ज्ञात करना तो एफ एक्स निकालना पड़ेगा, यक्स का मान यहाँ पे, एफ का मान यहाँ पे, यानी पाँच गुणे पाँच कीजिएगा, देखिए पचास पच्चीस हो जाएगा। इसी तरह छः गुणे पंद्रह कीजिएगा, पंद्रह छः का नब्बे हो जाएगा। पाँच गुणे पच्चीस कीजिएगा, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस होगा। इसी तरह तीन गुणे कितना है पैंतीस है, तो तीन गुणे पैंतीस कर लीजिए, तीन पाँच पंद्रह, तितली के नौ एक दस, एक सौ पाँच होगा। इसी तरह एक गुणा पैंतालीस में कीजिए तो आपको पता है कि कितना आएगा, पैंतालीस होगा, ठीक है। अब देखिए इतना स्टेप करने के बाद आपको क्या करना आता है, सिग्मा एफ ज्ञात करेंगे। सिग्मा एफ का मान होता है कि सभी को जोड़ लीजिए। देखिए पाँच छः ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह और तीन उन्नीस एक बीस, कितना हो जाएगा टोटल बीस हुआ। अब इसी प्रकार से यहाँ से क्या करेंगे, सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करेंगे। सिग्मा एफ एक्स का मतलब होता है जितना यहाँ पे मान है सबको जोड़ लीजिए। चलिए यहाँ पे मान को जोड़ते हैं। देखिए पाँच पाँच दस, पाँच दो पंद्रह, पाँच चौको बीस, बीस हुआ, हासिल दो लग गया। फिर देखिए नौ दो ग्यारह, ग्यारह बारह तेरह, देखिए यहाँ पे कितना, नौ दो ग्यारह, बारह तेरह, तेरह और चार सत्रह, सत्रह अट्ठारह उन्नीस, कितना हुआ उन्नीस हो गया, हासिल एक, एक एक दो, दो एक तीन, कितना हुआ तीन सौ नब्बे हुआ। इसको आप सही से जोड़ लीजिएगा। और देखिए समांतर माध्य, यहाँ पे माध्य पूछा है तो माध्य बराबर फार्मूला होता है सिग्मा एफ एक्स बटा के सिग्मा एफ होता है, ये फार्मूला होता है। सिग्मा एफ एक्स का मान दिया है तीन सौ नब्बे बटा के सिग्मा एफ का मान बीस हो गया, जीरो से जीरो कटा यानी उनतालीस बटा के दो हुआ, भाग दे लीजिए, दो एक एम दो, दो नौ अट्ठारह, दो पाँच दस, कितना आएगा उन्नीस दशमलव पाँच आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, ठीक है। ये तो देना चाहिए सर आपका कम से कम चार नंबर में, लेकिन बहुविकल्पी में पूछा है, फिर भी आपको इसी प्रकार से लगाना पड़ेगा जैसे समझा है, पूरा एकदम डिटेल से समझा दिए। इसी तरह आप बोर्ड के एग्जाम में जब भी ऐसा सवाल पूछे तो आप लगाइएगा। अब चलिए ऑप्शन को देखते हैं कि उन्नीस दशमलव पाँच कहाँ पे दिया है। तो आप ऑप्शन में देखिए, जब ऑप्शन में देखेंगे तो ये डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा कि उन्नीस दशमलव पाँच ये था, ठीक है। एक नंबर में दिया है, ऐसे सवालों को तो देना चाहिए आपका चार नंबर में, लेकिन दे दिया है एक नंबर में, तो आपको लगाना पड़ेगा इस प्रकार से सवाल को। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यहाँ पे तेरह नंबर का सवाल कि यदि तीन काट थीटा बराबर चार तो कोसेक थीटा का मान पूछ रहा है, ठीक है। देखिए इस प्रकार के सवाल को कैसे लगाएंगे, यहाँ पे दिया तीन काट थीटा बराबर चार, ठीक है, तो काट थीटा बराबर कितना हो जाएगा, चार बटा के तीन हो जाएगा। अब काट थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, तो आप सभी को पता है कि आधार बटा के लंब होता है। क्या होता है, आधार बटा के लंब। और देखिए काट थीटा का मान कितना है, चार बटा के तीन दिया है, इसका मतलब आधार कितना हुआ, चार हुआ, और लंब कितना हुआ, तीन हुआ। तो आपको ऐसे सवालों को बार बार बताएं कि यदि आधार आपका चार हो जाए और लंब आपका तीन हो जाए तो उस समय कर्ण कितना हो जाता है, हमेशा आप याद रखिएगा पाँच होता है, ठीक है। इस प्रकार से हमेशा याद रखिएगा। यदि आपको लगाना होगा तो पाइथागोरस प्रमेय से लगा लीजिएगा, आपका पाँच ही आएगा, ठीक है। ठीक है, ये ट्रिक्स है, आप जानते रहिए। कोसेक थीटा बराबर आपसे पूछा है तो अब कोसेक थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, तो आप सभी को पता है कि कोसेक थीटा बराबर फार्मूला होता है कर्ण बटा के लंब हो जाता है। क्या होता है, कर्ण बटा के लंब, यानी साइन का उल्टा होता है। तो कर्ण कितना है, पाँच है, लंब कितना है, तीन है, तो पाँच बटा के तीन आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं पाँच बटा के तीन आंसर कहाँ पे दिया है, तो पाँच बटा के तीन ये सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आपको जैसा ट्रिक बताएं, आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाने की जरूरत नहीं है, ये ऐसे सवाल को आपको कई बार बता चुके हैं, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर जो है चौदह नंबर का, यदि दो गोलों के आयतनों का अनुपात सत्ताईस अनुपात चौंसठ है तो उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात पूछ रहा है कि उनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। देखिए यहाँ गोले का आयतन का अनुपात दिया है, तो देखिए एक गोले का आयतन को मानते हैं वी वन और दूसरे गोले का मान लेते हैं वी टू। गोले का आयतन का फार्मूला क्या होता है, चार बटा के तीन पाई आर वन का क्यू। यहाँ पे आर वन लेंगे क्योंकि वी वन है तो इसका त्रिज्या अलग होगा तो आर वन ले लेते हैं। इसी तरह दूसरे को लेकर रहेगा तो चार बटा का तीन पाई आर टू का क्यू। देखिए चार बटा का तीन से चार बटा तीन कटता है, पाई से पाई कट जाता है। यहाँ पे आयतनों का अनुपात कितना दिया है, सत्ताईस बटा के चौंसठ दिया है, सत्ताईस बटा के चौंसठ। यहाँ R one upon R two Q है, देखिए यहाँ पे भी क्यू है, यहाँ पे भी क्यू है, तो यहाँ पे होल क्यू कर लीजिए। क्यू हटाने के लिए क्या किया जाता है आप सभी को पता है कि दोनों पक्षों का क्या निकालेंगे, घनमूल निकाल लीजिए। तो घनमूल निकाल लेते हैं, ये घनमूल निकाल लेते हैं। देखिए सत्ताईस का घनमूल निकालेंगे तो तीन होता है, चौंसठ का घनमूल चार होता है। ये क्या हो जाएगा, R one upon R two हो जाएगा। ये हुआ आपका क्या चीज़, R one upon R two क्या हुआ, त्रिज्याओं का अनुपात हुआ। पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात पूछ रहा है, तो इसका फार्मूला मान लीजिए कि एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ए वन है, दूसरे गोले का ए टू है। तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, pi R four pi R one का स्क्वायर अपन दूसरे का क्या हो जाएगा, फोर पाई आर टू का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए फोर से फोर कट जाएगा, पाई से पाई कटेगा, R one upon R two का क्या हो जाएगा, स्क्वायर दोनों पे स्क्वायर कर लीजिए। तो R one upon R two का मान कितना है, तीन बटा का चार, तो यहाँ पे तीन बटा का चार रखिए, स्क्वायर हो तो स्क्वायर कर लीजिए। देखिए कितना होगा, तितली के नौ और चार चौको सोलह, अनुपात में लिखना होगा तो नौ अनुपात सोलह लिखेंगे। तो इस प्रकार से सवाल को लगाना रहता है। तो कितना हुआ, नौ अनुपात सोलह। चलिए ऑप्शन को देखते हैं, नौ अनुपात सोलह कहाँ पे दिया है। देखिए ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा, नौ अनुपात सोलह। ठीक है, ऑप्शन को लगाते समय थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सोलह अनुपात नौ भी दिया है तो सोलह अनुपात नौ मत लगाइएगा, नौ अनुपात सोलह लगाइएगा। ठीक है, आपके सामने अगला नंबर देखिए पंद्रह नंबर का सवाल क्या है। पंद्रह नंबर का है, यदि कुछ प्रेक्षणों के बहुलक तथा माध्य क्रमशः पैंतालीस और सत्ताईस दिए है तो माध्यिका यहाँ पे पूछ रहा है कि माध्यिका क्या होगा। देखिए इस प्रकार के सवाल को कैसे आप लगाएंगे, सिंपल सा होता है ये भी सवाल, ध्यान दीजिए। देखिए यहाँ पे क्या होता है, बहुलक बराबर फार्मूला आपका होता है, बहुलक बराबर फार्मूला होता है तीन गुणे माध्यिका, तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, ये फार्मूला होता है। ठीक, बहुलक देखिए पहले बहुलक लिखा है तो बहुलक का मान पैंतालीस है तो पैंतालीस रखेंगे। यहाँ पे तीन गुणे माध्यिका लिख लीजिए, ठीक है, तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, जो बाद में लिखा रहता है वो बाद वाला मान होता है तो सत्ताईस रखेंगे। देखिए यहाँ पे पैंतालीस हुआ, ये तीन गुणे कितना हुआ, माध्यिका हुआ, तीन गुणे माध्यिका माइनस गुणा कर ले दो सात चौदह, दो दो चार एक पाँच। अब चौवन की इधर पक्षांतर कर लीजिए, देखिए यहाँ पे हुआ पैंतालीस माइनस चौवन इधर आए तो प्लस चौवन हो जाएगा। ये हुआ तीन गुणे माध्यिका हुआ, ठीक है, देखिए अब इस जोड़ लीजिए पाँच चार नौ, पाँच चार नौ हुआ। देखिए गुणा में पक्षांतर करेंगे बटा में आ जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा आपका माध्यिका हो जाएगा। ठीक है, माध्यिका तीन से कटाएंगे कितने बार में कटेगा, तैंतीस बार में, तैंतीस, तो माध्यिका कितना आया आपका, माध्यिका तैंतीस आ गया। चलिए ऑप्शन देखते हैं तैंतीस कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में देखिए बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, अगला नंबर का सवाल देखिए सोलह नंबर का। अब सोलह नंबर का सवाल आप कैसे लगाएंगे, ध्यान दीजिए, बहुत सिंपल तरीका से ये भी लगता है आपका। सोलह नंबर का समीकरण यक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस वन बराबर जीरो के मूल यहाँ पे बताना है कि इसके मूल क्या होंगे। ठीक है, देखिए इसके मूल आपको निकालना है तो कैसे निकालेंगे, यहाँ पे लिखा है कि यक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस वन बराबर जीरो। बस इसका क्या कीजिए, आप गुणनखंड कर लीजिए। गुणनखंड करने का क्या तरीका है कि इसका यहाँ पे गुणा किया जाता है तो एक है। अब यहाँ पे ऐसी दो संख्या सोचना आपको, गुणा करें तो एक का जोड़ने घटाने में कितना आना चाहिए, दो आना चाहिए, तो एक एक ले लीजिए। देखिए एक में एक जोड़ेंगे तो दो होगा और गुणा करेंगे तो एक हो जाएगा। तो इसका मतलब हुआ कि यक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक प्लस एक करेंगे और यहाँ पे यक्स प्लस वन बराबर जीरो कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए यक्स स्क्वायर माइनस एक का यक्स में करेंगे यक्स हो जाएगा, जब कोष्टक और माइनस का चिन्ह है तो अंदर का चिन्ह बदल देंगे, प्लस है तो माइनस एक का यक्स में करेंगे यक्स प्लस वन बराबर जीरो। गुणनखंड कर लीजिए, इसमें से यक्स कॉमन होगा तो यक्स माइनस एक बचेगा, यहाँ से कुछ नहीं कॉमन तो एक कॉमन, तो यक्स माइनस वन हो जाएगा बराबर जीरो हो जाएगा। यक्स माइनस वन और अगले कोष्ट में यक्स माइनस वन बराबर जीरो। देखिए यक्स माइनस वन बराबर जीरो तो यक्स बराबर एक हो जाएगा, एक तो मान ये होगा, यक्स माइनस वन बराबर जीरो तो यक्स बराबर एक, यानी कि आपका आंसर कितना होगा, एक कामा एक हो जाएगा। यक्स का दो मान मिले हैं, यक्स कामा और एक कामा एक हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एक कामा एक देखिए, देखिए यहाँ पे ऑप्शन लगाते समय ध्यान दीजिएगा ये वाला ऑप्शन सही होगा, एक कामा एक आया ना तो ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, अब देखिए आपके सामने क्या है, सत्रह नंबर का सवाल ध्यान दीजिए, क्या है, यदि सात तेरह बीस सत्रह तीन एक्स का समांतर माध्य अट्ठारह है तो यक्स का मान बता पूछ रहा है कि यक्स का मान क्या होगा। इस प्रकार के सवाल को देखिए आप कैसे लगाएंगे, सिंपल होता है इसे भी लगाना, बस आप ध्यान देंगे तो सिंपल तरीका से लग जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे इस सवाल को लगाएंगे समांतर माध्य बराबर अट्ठारह दिया तो यक्स का मान, तो समांतर माध्य बराबर फार्मूला क्या होता है, समांतर माध्य बराबर फार्मूला होता है सभी पदों का योग, सभी पदों का योग अपान पदों की संख्या, पदों की संख्या। ठीक, अब यहाँ पे क्या करेंगे, मान रख लेंगे, समांतर माध्य अट्ठारह दिया तो यहाँ पे अट्ठारह रख लीजिए। सभी पदों के योग मतलब जो यहाँ पे दिया है देखिए सात प्लस तेरह करेंगे प्लस बीस करेंगे देखिए यहाँ पे क्या है, प्लस बीस है और प्लस कितना है, सत्रह है, तो सत्रह कीजिए, प्लस तीन एक्स है तो तीन एक्स कर लिए बटा के। देखिए कितने पद है, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि बटा में पाँच हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे अट्ठारह होगा बराबर, सबको जोड़ लीजिए। देखिए तेरह में सात जोड़ेंगे तो बीस, बीस बीस चालीस, चालीस में सत्रह जोड़ लीजिए तो चालीस दस पचास संतावन होगा। कितना होगा, संतावन प्लस तीन एक्स बटा के पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, तिरिया गुणा पाँच का अट्ठारह अट्ठारह पाँच नब्बे हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा संतावन प्लस तीन यक्स, संतावन, तो यहाँ पे संतावन रहेगा, संतावन प्लस तीन एक्स। अब क्या करेंगे, नब्बे माइनस संतावन किधर करेंगे तो माइनस संतावन बराबर तीन एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब घटा लीजिए, देखिए दस में सात गया तीन होगा, यहाँ बचेगा आठ, आठ में से पाँच गया तीन, तो यहाँ पे हो जाएगा तीन एक्स। यहाँ ती तैंतीस और तीन को पक्षांतर करेंगे बटा में तीन हो जाएगा, यहाँ पे यक्स हो जाएगा। देखिए कटेगा तो ग्यारह, तो यक्स का मान कितना आया आपका, ग्यारह आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको लगाना रहता है। तो देखिए यहाँ पे ग्यारह कहाँ पे दिया है, तो सत्रह नंबर का कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, इस सवाल को देखिए कैसे लगाना है आपको। समीकरण तीन बटा के एक्स माइनस दो एक्स बराबर दो बटा के एक्स का हल यहाँ पे करना है। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे, देखिए यहाँ पे तीन बटा के एक्स माइनस दो एक्स बराबर दो बटा के एक्स है, इसका हल देखिए कैसे करेंगे। क्या करेंगे, तीन माइनस यक्स का दो एक्स में करेंगे दो एक्स स्क्वायर बटा के यक्स बराबर कितना हो जाएगा, दो बटा के यक्स हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे अगला स्टेप में कि यक्स का इधर गुणा कर लीजिए, यहाँ तीन माइनस दो एक्स स्क्वायर बराबर दो बटा के यक्स, यक्स का तीन, यक्स का इधर गुणा करेंगे तो गुणे यक्स हो जाएगा, यक्स से यक्स क्या हो जाएगा आपका कट जाएगा। यहाँ पे हुआ तीन माइनस दो एक्स स्क्वायर बराबर दो। अब क्या करेंगे, अंक को इधर लाए तो तीन, देखिए ये अंक को इधर लाएंगे तो माइनस दो हो जाएगा। अब ये माइनस दो एक्स को इधर पक्षांतर कर लीजिए तो माइनस इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या करना है, तीन में से दो घटाएंगे तो एक हो जाएगा, ये दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दो को पक्षांतर कर लीजिए तो एक बटा के दो होगा, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए। अब एक चीज बताइए कि यहाँ पे स्क्वायर स्क्वायर हटाने के लिए दोनों पक्षों का वर्गमूल निकालेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल निकाल लीजिए। तो देखिए वर्गमूल हमेशा क्या होता है, एक का वर्गमूल निकल जाएगा एक, और दो का नहीं निकल पाएगा तो करोड़ी में दो होगा। वर्गमूल हमेशा प्लस माइनस दोनों में होता है, यक्स के वर्गमूल यक्स हो जाएगा। तो ये यक्स का मान कितना आया, प्लस माइनस एक बटा के दो बराबर यक्स, यक्स का मान इतना आया। चलिए ऑप्शन में देखते हैं, तो ऑप्शन में देखेंगे तो एक ही जगह है, तो ये वाला सही जवाब होगा। ये भी देखिए प्लस माइनस एक बटा कड़ी दो दिया है, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था।
अगला देखिए सवाल आपका 19 नंबर का सवाल क्या है और कैसे ये लगाएंगे आप, ध्यान दीजिएगा। यदि दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं चार अनुपात सात के अनुपात में है तो इन त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। देखिए ये आपको कुछ नहीं करना है, जब यहाँ पे समरूप त्रिभुज दिया हो और उसमें भुजाओं का अनुपात दिया हो और यहाँ पे सवाल में त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा हो तो जो यहाँ पे रहता है इसका स्क्वायर बस ज्ञात कर लीजिए। चार के स्क्वायर सोलह हो जाएगा, अनुपात में सात के स्क्वायर सात सात उनचास होगा और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा सोलह, देखिए उनचास, ये बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए कैसे इसको पहचान करना है, समरूप त्रिभुज देना चाहिए, यहाँ पे भुजा का अनुपात देना चाहिए। यदि भुजा का अनुपात है और क्षेत्रफल का अनुपात पूछ रहा है तो बस यहाँ पे जो संख्या देगा उसका उन दोनों संख्याओं का वर्ग कर लीजिएगा। जैसे चार के स्क्वायर सोलह किए थे, सात के स्क्वायर उनचास किए थे। इसको इस तरह सिंपल तरीके से आप लगा सकते हैं। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है और देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल तथा परिमाप संख्यात्मक रूप से समान है तो उस वृत्त की त्रिज्या होगी। अब देखिए उस वृत्त की त्रिज्या पूछ रहा है तो कैसे लगाएंगे। पहले तो एक वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला लिखिए तो पाई आर स्क्वायर होता है। परिमाप संख्यात्मक रूप से यानी कि वृत्त का जो क्षेत्रफल है, वृत्त का क्षेत्रफल जो परिमाप क्या होगा, टू पाई आर होगा। संख्यात्मक रूप से क्या है, आपस में बराबर है, ये दोनों आपस में क्या है, बराबर है। तो इसमें पूछ रहा है कि इसका त्रिज्या का मान क्या होगा। तो देखिए आप क्या कीजिए, त्रिज्या का मान पूछ रहा है तो यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए पाई से पाई कट जाएगा, ये एक आर है तो यहाँ क्या कर, देखिए आर स्क्वायर, इस आर को बटा कर इधर कर लीजिए, बटा बराबर दो, तो एगो आर से एगो आर कटेगा, सिर्फ एक आर बचेगा यहाँ से, तो आर बराबर कितना हुआ, दो हुआ। तो यहाँ पे वृत्त की त्रिज्या कितना होगा, दो हो जाएगा। तो चलिए ऑप्शन देखते हैं, दो दिया है यहाँ पे, तो देखिए दो दिया है तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये आपके बहुविकल्पी प्रश्न थे जो जिसको आपको बहुत सिंपल तरीका से बहुत आसान भाषा में बताएं सभी सवालों को, ठीक है। चलिए इसके कुछ दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को देखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ से आपका स्टार्ट होता है खंड ब, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए खंड ब में जो है इक्कीस नंबर का सवाल को ध्यान दीजिए कि सभी खंड आपको करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका क वाला सवाल क्या है, इसको कैसे हल करेंगे ध्यान दीजिए। सिद्ध कीजिए कि कर्णिदु एक परिमेय संख्या नहीं है, अर्थात इसका मतलब होता है कि आपको सिद्ध करना है अपरिमेय संख्या, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है, ठीक है। कह रहा है परिमेय संख्या नहीं, यही सिद्ध करना है, इसका मतलब अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है। देखिए इस प्रकार के सवाल को आप कैसे सिद्ध करेंगे, बस ध्यान देते रहिए। देखिए आपको बहुत डिटेल में बताने वाले हैं। यहाँ पे पहले मानेंगे कि माना कि करड़ी दो क्या है, करड़ी दो एक परिमेय संख्या, क्या मानेंगे, एक परिमेय परिमेय संख्या संख्या है। जब ये एक परिमेय संख्या है तो इसका मतलब हुआ कि इसको कैसे लिख सकते हैं, करड़ी दो जो होगा लिखेंगे पी अपान क्यू लिख सकते हैं, यानी पी अपान क्यू को परिमेय संख्या कहते हैं, इसके पर पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं। ठीक है, लिखने के बाद आप क्या लिखेंगे कि जहां लिखेंगे, जहां पी और क्यू जो है, पी और क्यू सअभा, पी और क्यू सअभाज्य संख्या क्या है, स अभाज्य संख्या संख्या है। ठीक है, इस प्रकार लिख लेंगे और लिख लेंगे Q is not zero, कभी भी Q का मान जीरो नहीं होना चाहिए, Q is not zero. अब क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग कर लेंगे। ठीक है, जैसे यहाँ पे जो दिया है तो यहाँ पे ये समीकरण चलिए मान लेते हैं इसको। ठीक है, समीकरण एक का, समीकरण एक का वर्ग करने पर क्या करेंगे, वर्ग करने पर जो समीकरण एक है कड़ी दो का वर्ग कर लीजिए और इधर क्या कीजिए, पी अपन क्यू का वर्ग कर लीजिए। तो कड़ी दो का वर्ग करेंगे तो दो हो जाएगा, पी का स्क्वायर पी हो जाएगा और क्यू का क्यू का क्या करेंगे स्क्वायर, तो क्यू स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, इतना कर लेंगे। इतना करने के बाद देखिए अब क्या करना है आपको, अब तिर्यक गुणा कर लीजिए। देखिए क्यू का करेंगे तो इसका मतलब पी स्क्वायर बराबर क्या लिख सकते हैं, टू क्यू स्क्वायर लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, जैसे क्यू का करेंगे तो पी स्क्वायर को यहाँ लिख लीजिए, टू क्यू स्क्वायर यहाँ पे लिख लेंगे। ठीक है, अब लिखेंगे यहाँ पे कि पी स्क्वायर जो है, ठीक है, पी स्क्वायर दो से भाज्य है, क्या है, दो से भाज्य है लिख लेंगे। ठीक है, दो से क्या, पी स्क्वायर दो से भाज्य है। इतना लिखने के बाद देखिए आपको क्या करना है, तो इसका मतलब क्या हुआ आपका कि पी स्क्वायर जब दो से भाज्य तो पी क्या होगा, दो से भी भाज्य होगा, दो से भाज्य होगा। जब पी स्क्वायर दो से भाज्य है तो पी पी स्क्वायर दो से भाज्य है तो पी भी क्या होगा, दो से भाज्य होगा। ठीक है, अब यहाँ पे पुनः क्या करेंगे आप, देखिए पुनः यहाँ पे पुनः अब क्या करेंगे, ठीक है, पुनः करेंगे कि P को क्या करेंगे, टू आर मान लेंगे। पुनः क्या करेंगे, P को क्या करेंगे, टू आर मान लेंगे और यहाँ लिखेंगे किसी धनात्मक धनात्मक पूर्णांक आर के लिए, यानी आर क्या है आपका एक धनात्मक पूर्णांक है, ठीक है, आर के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करेंगे, पुनः दोनों पक्षों को वर्ग कर लेंगे, तो P का स्क्वायर करेंगे, यहाँ टू आर का स्क्वायर करेंगे, तो इसका मतलब P स्क्वायर बराबर दो दूना के चार आर स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, इतना हो जाएगा आपका। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, पी स्क्वायर के जगह पे आप क्या लिख सकते हैं, तो देखिए पी स्क्वायर जहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, टू क्यू स्क्वायर लिख सकते हैं, तो पी स्क्वायर के जगह पे टू क्यू स्क्वायर लिख लीजिए, टू क्यू स्क्वायर बराबर फोर आर स्क्वायर कर लीजिए, फोर आर स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे क्यू स्क्वायर बराबर कितना फोर आर स्क्वायर, दो को पक्षांतर करेंगे बटा में दो, दो से कट जाएगा तो कितना हो जाएगा, तो क्यू स्क्वायर बराबर हो जाएगा टू आर स्क्वायर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, क्यू स्क्वायर बराबर हो जाएगा टू आर स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे जैसे लिखे हैं यहाँ पे वही चीज लिखेंगे कि क्यू स्क्वायर दो से भाज्य है, दो से भाज्य है, ठीक है। तो क्यू क्यू क्या होगा, दो से भाज्य होगा, दो से भाज्य भाज्य होगा, ठीक है। जिस क्यू स्क्वायर दो से भाज्य है तो क्यू का मान भी दो से आपका भाज्य होगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिख सकते हैं कि पी कामा क्यू दो से भाज्य है। जब पी अपन क्यू दोनों दो से भाज्य है तो जो आप माने थे वो गलत परिकल्पना माने थे, तो आप लिख सकते हैं कि अतः अतः हमारी परिकल्पना हमारी परिकल्पना परिकल्पना गलत है। जो आप माने थे वो परिकल्पना क्या है, गलत है, ठीक है। इसलिए करड़ी दो एक अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। इस प्रकार से आप पूरा लिखना रहता है, ठीक है। तो कई दो एक अपरिमेय संख्या है, तो जैसे यहाँ पे पूरा लिखे हैं डिटेल में, इसी प्रकार से इस सवाल को आपको हल करना रहता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा, आप इस सवाल को देख सकते हैं। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। अगला नंबर खा वाला देखिए, त्रिभुज पी क्यू आर में कोण क्यू नब्बे अंश, टेन पी का मान दिया एक बटा के कड़ी में तीन हो तो sine P cos R plus cos P sine R का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस सवाल को लगाते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए कैसे लगाते हैं। यहाँ पे टेन पी बराबर दिया एक बटा के रूट थ्री, यहाँ पे देखिए टेन पी दिया है कितना, टेन पी, और टेन का फार्मूला क्या होता है तो आप सभी को पता है, लंब बटा के आधार होता है, क्या होता है, आधार होता है, ठीक। देखिए टेन पी का मान कितना दे, एक बटा का रूट तीन दे दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए लंब हुआ एक, आधार हुआ कड़ी में तीन। अब देखिए यहाँ पे एक त्रिभुज बनाते हैं, यहाँ पे आप त्रिभुज बना लीजिए। यहाँ पे दिया है कोण क्यू नब्बे अंश, तो कोण क्यू को यहाँ पे ले लीजिए, पी यहाँ पे ले लीजिए और आर यहाँ पे हो जाएगा, ये नब्बे अंश हो गया, ठीक है, ये नब्बे अंश हो गया। लंब कितना है एक, देखिए कोण पी के अकॉर्डिंग लंब ये हुआ तो लंब एक का मान ये हो गया। आधार कितना हुआ कड़ी में तीन हुआ तो कड़ी में तीन कर लेते हैं। अब यहाँ से क्या करेंगे, पहले कर्ण ज्ञात करेंगे, ठीक है। देखिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, कैसे लगाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है फार्मूला, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। देखिए आपका कर्ण क्या है, आरपी है, तो यहाँ पे लिखिए आरपी का स्क्वायर, आधार क्या है, क्यूपी है, तो क्यूपी का स्क्वायर कर लीजिए, लंब कितना है, आर क्यू है, तो आर क्यू का स्क्वायर कर लीजिए। अब यहाँ पे मान रख के हल कीजिए। आरपी का मान ज्ञात करना है तो आरपी का स्क्वायर रहने दीजिए, क्यूपी कितना है, कर्ण में तीन है तो कर्ण तीन का स्क्वायर कीजिए, प्लस आर क्यू कितना एक है तो एक का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए कर्ण तीन का स्क्वायर कितना होगा, तीन होगा, कर्ण तीन का स्क्वायर तीन, एक का स्क्वायर एक हो जाएगा, जोड़ लीजिए तीन एक चार, यानी यहाँ पे आर पी का स्क्वायर, देखिए आर पी का स्क्वायर। अब देखिए वर्ग हटाने के लिए क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों का करणी लेने पर क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों का करणी लेने पर, करणी लेने पर, लेने पर, ठीक। तो यहाँ पे रूट में क्या हो जाएगा, करणी में हो जाएगा आर पी का स्क्वायर बराबर रूट में क्या हो जाएगा, करणी में चार, ठीक है। तो आर पी का स्क्वायर है तो यहाँ पे आर पी हो जाएगा आपका और चार का वर्गमूल दो हो जाएगा। यहाँ पे आर पी का मान पता चल गया आपका दो है, यहाँ पे देखिए आर पी बराबर दो पता चल गया, ठीक है। अब देखिए सवाल में क्या है, ठीक है, सवाल में आप देखेंगे यहाँ देखिए पी के हिसाब से साइन पी ज्ञात करना है, यहाँ पे कास पी ज्ञात करना है, ठीक है। तो साइन पी और कास पी ज्ञात करते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे हो जाएगा साइन पी बराबर क्या फार्मूला होता है, लंब बटा के कर्ण होता है, लंब अपन कर्ण, ठीक है। यहाँ पे लंब क्या है आपका, लंब है आर क्यू, तो आर क्यू बटा के कर्ण क्या है, आर पी है, तो आर पी रख लीजिए, आर पी। देखिए आर क्यू का मान कितना है, एक है तो एक, आर पी का मान कितना है, दो है तो दो, एक बटा के दो, यानी साइन पी का मान कितना चला, एक बटा के दो हो गया। इसी तरह कास पी का मान भी ज्ञात करना है तो कास पी ज्ञात कर लीजिए। कास पी क्या हो जाएगा, आधार, फार्मूला होता आधार अपान कर्ण होता है, क्या होता है, आधार अपान कर्ण हो जाता है। अब इस सवाल में देखिए आधार क्या है, कड़ी में तीन है तो यहाँ पे क्या रखेंगे, करड़ी में तीन रखिएगा, और कर्ण अभी आपको पता चला कितना, दो है तो दो कर लीजिए, ठीक है। इतना लिख लिए। लिखने के बाद अब देखिए सवाल में अभी आपको क्या करना है कि कास आर और साइन आर का मान ज्ञात करना है अभी ना। यहाँ से आर के अकॉर्डिंग देखिए अब क्या करेंगे, यहाँ पे त्रिभुज बनाइए, यही त्रिभुज सेम टू सेम बना लीजिए। देखिए क्या है यहाँ पे कड़ी में तीन है तो कड़ी में तीन कीजिए, एक है तो एक और दो है तो दो। नाम क्या है, क्यू है, पी है और आर है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि आर के अकॉर्डिंग आपको ज्ञात करना है, तो आर के हिसाब से देखिए अब ये थीटा लीजिए, तो इसके सामने की भुजा ये अब लंब हो जाएगा और जी ये है वाला भुजा आधार हो जाएगा। अब यहाँ पे और ये वाला आपका कर्ण तो रहेगा ही। अब यहाँ पे देखिए कास आर ज्ञात करना है तो पहले कास आर ज्ञात कर लेते हैं। देखिए कास आर बराबर क्या होता है, फार्मूला अभी लिखे थे, आधार अपन कर्ण, आधार अपन कर्ण, ठीक। आधार क्या है यहाँ पे, आधार देखेंगे तो आर क्यू है तो आर क्यू, कर्ण क्या है आपका, कर्ण है आर पी तो आर पी। आर क्यू का मान कितना है तो यहाँ पे देखिए आधार एक है तो एक बटा के कितना, आर पी का मान कितना, आर पी का मान दो है तो दो कर लीजिए, ठीक है। ये पता चल गया कास आर का मान। इसके अलावा साइन आर चाहिए तो साइन आर बराबर फार्मूला लिखिए, साइन आर, ठीक है। ये होता है लंब बटा के कर्ण हो जाता है, तो लंब बटा के कर्ण हो गया। यहाँ से लंब का मान देखिए कितना है, तो यहाँ देखिए लंब है कर्ण में तीन, कर्ण कितना है दो है तो दो कर लीजिए। अब देखिए इतना ज्ञात करने के बाद अब देखिए सवाल में जो ज्ञात करना है उसको लिखते हैं। सवाल में ये ज्ञात करना है ना, यहाँ से देखिए, ठीक, क्या ज्ञात करना है, sine P into cos R plus cos P into sine R. अब मान रख के बस हल कर लीजिए। साइन पी का मान कितना है, चलिए यहाँ पे देखिए, देखिए साइन पी का मान एक बटा के दो है तो एक बटा के दो रखेंगे गुणे कास आर का मान कितना है, तो कास आर का मान देखिए एक बटा के दो है तो यहाँ पे एक बटा के दो करेंगे, प्लस है कास पी का मान कितना है, तो कास पी का मान कड़ी में तीन बटा के दो है तो यहाँ पे कड़ी में तीन बटा के दो रखेंगे, कड़ी में तीन बटा के दो गुणे साइन आर का मान कितना है, तो कड़ी में तीन बटा के दो है, ठीक। देखिए एक का एक में गुणा करेंगे एक और दो का दो में करेंगे दो दूना के चार हो जाएगा, प्लस कड़ी तीन कड़ी तीन का गुणा करेंगे कितना हो जाएगा तीन, और दो का दो में गुणा करेंगे चार हो जाएगा। देखिए जब हर बराबर होता है तो अंश को जोड़ लीजिए, तीन एक चार, चार बटा के चार, चार से चार कटेगा एक हो जाएगा, तो आपका आंसर कितना आया एक। तो जैसे सवाल बता है, यदि आपका कोण अलग अलग होगा तो इस प्रकार से आप सवालों को लगाइएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर सवाल ग, द्विघात समीकरण चार एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस पाँच के मूल दिया है, मूल ज्ञात कीजिए। देखिए मूल जब ज्ञात करना होगा तो कैसे इस सवाल को हल करेंगे। यहाँ पे लिखा है चार एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स और प्लस पाँच बराबर जीरो है। इसका क्या करेंगे, गुणनखंड कीजिए। गुणनखंड करने का तरीका आप सभी को बार बार बताते हैं कि पाँच का चार में गुणा करेंगे बीस हो जाए, पाँच चौके बीस। ऐसे यहाँ पे दो संख्या सोचना है कि जिसका गुणा करें तो बीस है और जोड़ने घटाने पे तीन आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे दो संख्या ऐसा बताइए। तो देखिए यहाँ पे कोई संख्या ऐसा नहीं मिलेगा आपको ना कि जिसका गुणा करें तो कितना आया है, बीस आए, और जोड़ने घटाने पे कितना आना चाहिए, तीन आना चाहिए। तो ऐसा कोई संख्या आप बताइए, यहाँ पे ऐसा संख्या आपको नहीं मिलेगा, ठीक है।
देखिए इस प्रकार से जब इसका कोई गुणनखंड नहीं होता है तो देखिए इस सवाल को आप कैसे ज्ञात करेंगे। पहले क्या करेंगे, श्रीधर चार वाला फार्मूला लगाएंगे। तो श्रीधर चार वाला जब फार्मूला लगाएंगे तो पहले यहाँ पे क्या करते हैं कि a x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना कर लीजिए। तो देखिए यक्स स्क्वायर के सामने जो ये मान होता है, ए का मान कितना हुआ आपका चार, बी का मान कितना हुआ तीन और सी का मान कितना हुआ पाँच। अब श्रीधर चार वाला फार्मूला लगाइएगा, श्रीधराचार्य। अब देखिए श्रीधर चार का फार्मूला क्या होता है, ध्यान दीजिए। ये फार्मूला होता है यक्स बराबर minus b plus minus under root में b square minus four a c upon two a होता है। ये फार्मूला श्रीधर चार का होता है। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए, बी का मान कितना है तीन है तो माइनस तीन हो जाएगा, प्लस माइनस अंडर रूट में बी के जगह पे तीन, तीन का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए का मान कितना है चार है, सी का मान कितना है पाँच है तो पाँच है, और अपान में दो गुणे ए का मान कितना है चार है तो चार है। ठीक है, अब इसी को हल करना है। देखिए कैसे हल करेंगे, माइनस तीन प्लस माइनस रूट में तीन का स्क्वायर नौ, देखिए यहाँ पे पाँच चौक को बीस, चार दूना के आठ कितना हो जाएगा अस्सी, और पाँच चार दूना के आठ हो जाएगा। देखिए माइनस तीन प्लस माइनस, अब इसको घटा लीजिए, अस्सी में से नौ घटाइए कितना होगा सेवेंटी वन, वो भी माइनस सेवेंटी वन अपान आठ, और यही क्या हो जाएगा यक्स का मान हो जाएगा और यही आपका मूल हो जाएगा। क्या होगा मूल। देखिए आंसर कैसे लिखेंगे, मूल, देखिए मूल, मूल आपका होगा यक्स बराबर एक, देखिए माइनस तीन, एक ला प्लस लीजिए, प्लस करड़ी में माइनस इकहत्तर अपान आठ हो जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा माइनस तीन प्लस करड़ी में माइनस इकहत्तर। देखिए यहाँ पे एक ला प्लस लिया है तो यहाँ पे क्या लेंगे आप माइनस ले लीजिए, बटा के आठ हो जाएगा। तो आपके कितने मूल मिल जाएंगे, दो मूल मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से जब आपका सवाल में यहाँ पे गुणनखंड नहीं होता है तो आप सिर्फ चार का प्रयोग करके इस सवाल को हल करना रहता है। ठीक है, तो जैसे बताएं इसी तरह आप हल कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका कि बिंदुओं ए जो दिया है दो कामा माइनस दो और बी का मान दिया है तीन कामा सात को जोड़ने वाले रेखाखंड की लंबाई ज्ञात कीजिए। अब देखिए इस प्रकार के सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यानी कि रेखाखंड की लंबाई पूछ रहे हैं, इसका मतलब होगा कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी पूछ रहा है। यहाँ पे मतलब देख लीजिए ये है, मान लीजिए ये क्या है ए है और ये आपका बी है, इसका निर्देशांक दिया है दो कामा माइनस दो दिया है और इसका क्या दिया है तीन कामा सात दिया है। तो इसको मान लीजिए देखिए ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है। इस प्रकार से मान लेंगे। मानने के बाद दो बिंदुओं के बीच की दूरी वाला लगाएंगे फार्मूला। ठीक है, तो देखिए ए बी के बीच की दूरी, बीच की दूरी फार्मूला आपका होता है रूट में X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का होल स्क्वायर। अब यहाँ बस मान रख लीजिए और रख के हल कर लीजिए। यक्स वन का मान दो है तो दो माइनस यक्स टू का मान तीन है तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस कोष्ट में वाई वन का मान माइनस दो है, वाई टू का मान सात है तो सात रख लीजिए, स्क्वायर कर लीजिए। ठीक है, यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, तीन में से दो घटेगा माइनस एक का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे कितना होगा, सात दो नौ तो माइनस नौ का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए क्या होगा, माइनस एक का स्क्वायर एक होगा, नौ का स्क्वायर इक्यासी हो जाएगा। अब इसको जोड़ लीजिए तो इक्यासी कितना हो जाएगा, बयासी। तो रेखाखंड की लंबाई यानी ए बी के बीच की दूरी कितना हुआ, रूट में बयासी मात्रक लिख लीजिएगा सिर्फ, ठीक है, मात्रक। और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो जैसे समझाए हैं इसी प्रकार से दो बिंदु के बीच की दूरी आप निकाल लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका, यदि व्यास एक सेंटीमीटर वाली आठ सेंटीमीटर लंबी तांबे की छड़ को पिघलाकर एक समान मोटाई वाले 18 सेंटीमीटर लंबी एक छड़ के रूप में पुनः ढाला जाता है तो छड़ की लंबाई ज्ञात कीजिए। अब देखिए यहाँ जब छड़ की लंबाई पूछा है तो इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे। तो देखिए यहाँ पे दिया है व्यास, जब भी व्यास देगा तो इसको क्या करना है, पहले त्रिज्या ज्ञात कर लीजिए। तो यहाँ पे त्रिज्या क्या हो जाएगा आपका, त्रिज्या आर बराबर एक का आधा कर लेंगे तो एक का आधा कर लीजिए। जैसे व्यास का हमेशा क्या होता है, आधा होता है, त्रिज्या ये हो गया। और लंबाई कितना दिया है, छड़ की लंबाई, छड़ की लंबाई, लंबाई छड़ की लंबाई कितना दिया, आठ सेंटीमीटर, मतलब ये एच का मान है। ठीक है, अब यहाँ पे बस एक चीज़ समझना है आपको, क्या समझना है कि यहाँ पे लंबी तांबे की छड़ को पिघलाकर एक समान मोटाई वाले 18 सेंटीमीटर लंबी एक छड़ के रूप में पुनः ढाला जाता है। तो मान लीजिए ये एच वन है और दूसरा ये क्या है, एच टू कितना दिया 18 सेंटीमीटर, और इसकी मोटाई पूछ रहा है कि मोटाई क्या होगा। अब देखिए जब मोटाई पूछ रहा है तो पहले देखिए जो तांबा का तार होता है, जैसे छड़ होगा तो छड़ कैसा होगा, इस प्रकार से होगा, यानी ये बेलन के आकार का होगा। किस प्रकार से होगा, बेलन का आकार का। तो बेलन का आकार का होगा तो दोनों छड़ों की लंबाई, दोनों छड़ जो होते हैं उसका आयतन क्या होगा, बराबर होगा। इसलिए कि जब एक वस्तु को पिघलाकर दूसरे वस्तु के रूप में ढाला जाता है तो दोनों का आयतन बराबर होता है। तो चलिए आयतन लिख लेते हैं। यहाँ पे पहला छड़, चलिए पहले पहले छड़ का आयतन बराबर दूसरे छड़ के आयतन, दूसरे छड़ का आयतन।
आयतन। देखिए बेलन के आयतन का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। देखिए पहला है तो यहाँ आर वन एच वन ले लीजिए, यहाँ पे दूसरे छड़ का कहा है तो pi R two square H two हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से क्या करते हैं, बस मान रख लेते हैं। देखिए आपका पाई से तो पाई पहले काट दीजिए, आर वन का मान कितना है एक बटा के दो है तो एक बटा के दो स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए गुणे एच वन का मान कितना दिए आठ है तो आठ कर लीजिए बराबर आर टू इसमें तो पता नहीं है तो यही are to आपको पहले ज्ञात करना है, तो are to के स्क्वायर गुणे एच टू कितना दिया अट्ठारह तो अट्ठारह कर लीजिए। अब इसको यहाँ पे हल करते हैं, देखिए एक बटा के दो एक का स्क्वायर एक होगा, दो का स्क्वायर दो दूना के चार होगा गुणे आठ हो जाएगा बराबर are to का स्क्वायर गुणे अट्ठारह, ठीक है। देखिए चार के चार, चार दूना के आठ हो जाएगा, यहाँ पे कितना होगा आपका दो बराबर are to के स्क्वायर गुणे अट्ठारह। अब अट्ठारह को क्या करेंगे, पक्षांतर करेंगे तो दो बटा के क्या हो जाएगा, इधर आ गया तो अट्ठारह हो जाएगा, यहाँ are to का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए दो एकम दो, दो नवा अट्ठारह हो जाएगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा एक बटा के नौ बराबर are to का स्क्वायर। यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए आप सभी को बार बार बताते हैं कि जब भी स्क्वायर हटाना होगा दोनों पक्षों का वर्गमूल निकाल लीजिए या दोनों पक्षों का करणी ले लीजिए। यहाँ लिखिएगा दोनों पक्षों का पक्षों का करणी लेने पर, करणी लेने पर जब करणी लेंगे तो रूट में क्या हो जाएगा एक बटा के नौ हो जाएगा, यहाँ रूट में क्या होगा are to का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए एक का वर्गमूल एक होगा और तीन का नौ का वर्गमूल तीन हो जाएगा, यहाँ are to हो जाएगा, ठीक है। तो are to का मान कितना आया एक बटा के तीन, लेकिन यहाँ पे मोटाई पूछ रहा है कि मोटाई कितना होगा, तो आंसर क्या लिखेंगे। देखिए मोटाई मतलब कि जैसे ये आपका क्या छड़ है, ये क्या है छड़ है, इसकी ये मोटाई पूछ रहा है कि पूरी मोटी कितनी होगी, इसका मतलब व्यास ज्ञात करना है। यहाँ पे छड़ की मोटाई, छड़ की मोटाई, छड़ की मोटाई, तो टू गुणे कितना होगा त्रिज्या होगा are to होगा ना। देखिए दो गुणे एक बटा के तीन गुणा करेंगे कितना हो जाएगा दो एक एम दो बटा के तीन सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर में आंसर आ जाएगा। तो छड़ की मोटाई क्या होगा दो बटा के तीन, यदि भाग देना होगा तो तीन का भाग देंगे तो कितना होगा जीरो दशमलव तीन छः अठारह छः छः इस तरह डॉट डॉट सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। तो जीरो दशमलव छः छः सेंटीमीटर इसकी दूसरे छड़ की जो मोटाई होगा इतना होगा, ठीक है। इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए इस प्रकार का सवाल अभी आपको समझाए हैं। ये देखिए निम्नलिखित सारणी का माध्य ज्ञात कीजिए। तो सारणी का माध्य निकालना अभी आप सभी को समझाए हैं, तो देखिए इसको कैसे आप हल करेंगे ध्यान दीजिएगा। देखिए इसका जब माध्य ज्ञात करना है तो देखिए अभी आपको ऐसा सवाल बताए हैं, ठीक है। पहले क्या करेंगे वर्ग अंतराल इस प्रकार से लिखेंगे, वर्ग अंतराल, अंतराल, वर्ग अंतराल लिख लीजिएगा, ठीक। फिर यहाँ पे बारंबारता दिया तो बारंबारता लिख लीजिएगा, बारंबारता, ठीक है। इतना लिखने के बाद देखिए क्या करना है आपको। वर्ग अंतराल कितना दिया है, चलिए वर्ग अंतराल पहले लिखते हैं। आपका दिया है कितना, दस से पच्चीस, ठीक है, पच्चीस से कितना है चालीस, और चालीस से कितना है पचपन, ठीक, और पचपन से सत्तर है, कितना है पचपन से सत्तर, ठीक है। देखिए चालीस से पचास, पचपन से सत्तर, सत्तर से पचासी, यहाँ पे सत्तर से पचासी और पचासी से सौ है, कितना है पचासी से सौ है। ये दिया है आपका वर्ग अंतराल। बारंबारता देखिए कितना है, यहाँ पे दो दिया है, फिर इसके बाद कितना है तीन है, फिर इसके बाद आपका सात है, छः है, छः और छः, ये हो गया आपका क्या बारंबारता हो गया। तो इस प्रकार से आप खींच लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब इसमें आपको करना क्या है, बस यहाँ पे ध्यान दीजिए। पहले इसका जब वर्ग अंतराल देता है तो मध्य बिंदु याद करना पड़ेगा आपको, मध्य बिंदु। मध्य बिंदु याद करने के लिए क्या करेंगे आप, यहाँ पे चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं, यक्स बराबर क्या होता है L one plus L two बटा के दो ज्ञात करेंगे, L one plus L two बटा के दो करेंगे, ठीक। और यहाँ पे इसके बाद एफ गुणे एक्स किया जाता है, समझ में आ गया। अब देखिए इसको हल करते हैं। यहाँ पे मध्य बिंदु ज्ञात करेंगे तो देखिए यहाँ पे दस और प्लस पच्चीस करेंगे और बटा के दो, चलिए इसको जोड़िए, देखिए कितना हो जाएगा पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस बटा के दो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे भाग देंगे तो कितना होगा आपका सत्रह दशमलव पाँच हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा आप लाइन थोड़ा सा बढ़ा के बनाइएगा। यहाँ पे कितना होगा, दो का भाग देंगे तो सत्रह दशमलव पाँच हो जाएगा। अब देखिए आपको बार बार भाग नहीं देना है। अब क्या करना है कि इसमें देखिए कितना का वर्ग अंतराल है, तो देखिए पच्चीस में से दस घटाएंगे तो पंद्रह आएगा, चालीस में से पच्चीस घटाएंगे तो पंद्रह आएगा, पचपन में से चालीस, सत्तर में से यहाँ पे देखिए यहाँ पचपन होगा ना, यहाँ पे क्या आपका पचपन है, सत्तर में से पचपन घटाएंगे पचासी में से सत्तर, सौ में से, मतलब वर्ग अंतराल में आपका कितना का अंतर है पंद्रह पंद्रह का। जब पंद्रह का है तो जब एक बार आप मध्य बिंदु निकालेंगे तो इन सब में सिर्फ पंद्रह पंद्रह जोड़ते चले जाइएगा। तो सत्रह दशमलव पाँच में आप पंद्रह जोड़ लीजिए, जब पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना होगा आपका, तो देखिए यहाँ पे हो जाएगा सत्रह दशमलव पाँच में पंद्रह जोड़िए, तो देखिए यहाँ पे पाँच हो जाएगा, सात पाँच बारह होगा, तीन बत्तीस दशमलव पाँच हो जाएगा। अब फिर पंद्रह इसमें जोड़िए, ठीक है, जब पंद्रह जोड़ेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा पाँच हो जाएगा, और पाँच दो सात होगा, तीन एक चार, सैंतालीस दशमलव कितना हो जाएगा पाँच होगा। फिर पंद्रह जोड़ दीजिए तो पाँच होगा यहाँ पे दशमलव, पंद्रह जोड़ेंगे तो सात पाँच बारह, चार एक पाँच एक छः, बासठ हो जाएगा। यहाँ पे पंद्रह जोड़िए तो पंद्रह पाँच दो सात होगा, छः एक सात, सतहत्तर हो जाएगा। और यहाँ पे फिर पंद्रह जोड़िए तो पाँच सात पाँच बारह, सात सात पाँच बारह, सात एक आठ एक नौ, कितना हो जाएगा, बानवे दशमलव पाँच हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको निकालना रहता है, ठीक है। अब देखिए अगला स्टेप में क्या करना होता है, एफ गुणे एक्स ज्ञात करना होता है, मतलब कि दो गुणे सत्रह दशमलव पाँच है, सत्रह दशमलव पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए दो पाँच दस, दो सात चौदह, एक पंद्रह, दो एक दो एक तीन, यानी पैंतीस हो जाएगा। कितना होगा, पैंतीस। इसी तरह तीन का गुणा करेंगे, तीन गुणे बत्तीस दशमलव पाँच में, चलिए कर लेते हैं, तीन पाँच पंद्रह, तीन दूना के छः एक, तीन पाँच पंद्रह, तीन दूना के छः, छः एक सात, तितली के नौ हो जाएगा, ठीक है। फिर इसका सात का गुणा करेंगे सैंतालीस दशमलव पाँच में, देखिए सात पाँच है पैंतीस, सात सात उनचास, सात सात उनचास और तीन बावन हो जाएगा, ठीक। पाँच सात चौको अट्ठाईस, अब यहाँ पे देखिए सात चौको अट्ठाईस और पाँच कितना हो जाएगा, तैंतीस। एक अंक पे दशमलव तो एक अंक पे लगा लीजिए। देखिए अब छः का गुणा किस में करना है आपको, बासठ दशमलव पाँच में। देखिए छः पाँच तीस हो जाएगा, छः दूना के बारह, तीन पंद्रह हो जाएगा, और छः छः छत्तीस, एक सैंतीस होगा। एक अंक पे दशमलव तो एक अंक पे दशमलव लगा लीजिए। इस तरह आपको गुणा भाग एग्जाम के समय में आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए छः का गुणा किसमें करना है, सतहत्तर दशमलव पाँच में, ठीक है। देखिए छः पाँच तीस, छः सत्तर बयालीस, तीन पैंतालीस, छः सत्तर बयालीस, बयालीस और चार छियालीस, एक अंक पे दशमलव, एक अंक पे दशमलव लगा लीजिए। फिर छः का गुणा करना है बानवे दशमलव पाँच में, ठीक है। यहाँ पे कितना हो जाएगा, छः पाँच तीस होगा आपका, कितना होगा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, छः पाँच तीस होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए छः पाँच तीस और छः दूना के बारह, देखिए छः पाँच तीस, छः दूना के बारह और तीन पंद्रह, छः नमा चौवन, चौवन एक, छः दूना बारह, ठीक है, छः छः नमा चौवन, एक पचपन। थोड़ा सा आप गुणा भाग कर लीजिएगा, गुणा भाग कर आपको करना ही पड़ेगा बोर्ड के एग्जाम में, तो आपको पूरा बताएं गुणा कैसे किया जाता है, पूरा डिटेल में समझ लीजिए। देखिए समय लग रहा है लेकिन आप इसको समझ लेंगे तो बहुत सिंपल तरीका से सभी सवालों को लगाएंगे। देखिए बारंबारता को यफ से दिखाते हैं, किससे दिखाते हैं, यफ से। तो सिग्मा एफ बराबर कितना होगा, अब इन सबको जोड़ लीजिए आपस में, ठीक है, और जोड़ के यहाँ पे लिखिए, देखिए कितना होता है। देखिए तीन दो पाँच और सात पाँच बारह, बारह और बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह, अट्ठारह छः चौबीस, छत्तीस, कितना हो जाएगा तीस, जोड़ लीजिएगा अट्ठारह बारह बीस, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, सिग्मा एफ एक्स निकाला जाता है। सिग्मा एफ एक्स का मतलब सबको जोड़ा जाता है। देखिए पाँच पाँच दस, दस को जीरो होगा, हासिल एक लगा, ध्यान दीजिएगा। तो देखिए सात पाँच पाँच दस, पाँच पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस और बीस और बीस सात सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस इकतीस, हासिल तीन लग गया, ध्यान दीजिए हासिल तीन लगा है। देखिए नौ तीन बारह, तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह सात बाईस, बाईस और छः अट्ठाईस, अट्ठाईस, अट्ठाईस पाँच तैंतीस, ठीक है, तैंतीस और हासिल कितना लगा था, तीन लगा था ना। यहाँ पे देखिए इन सबको आप जोड़ लीजिएगा, देखिए कितना होगा छः, ठीक है। फिर जोड़ेंगे इन सबको, देखिए पाँच चार तीन तीन, इन सबको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है। यहाँ एक अंक पे दशमलव तो एक अंक पे दशमलव लगा दिए। समांतर माध्य यानी माध्य ज्ञात करना है तो देखिए माध्य बराबर क्या होता है आपका, माध्य बराबर होता है सिग्मा एफ एक्स बटा के सिग्मा एफ, ठीक है। देखिए समझा रहे हैं आपको पूरा डिटेल में जोड़ के बता रहे हैं ना, इसीलिए थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन आप इसी को थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेंगे तो बहुत कम समय में लगा सकते हैं। सिग्मा एफ एक्स का मान कितना होगा, अट्ठारह साठ, दशमलव के बाद जीरो का कोई मतलब होता नहीं है। सिग्मा एफ का मान क्या तीस, देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, देखिए तीन के तीन छक्के अट्ठारह, तीन के तीन, यानी कितना आया आपका इकसठ आया। इसका समांतर माध्य कितना हो गया, यानी माध्य कितना हुआ इकसठ, ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक। देखिए इस प्रकार से आंसर लिखते हैं, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या होगा, तीन दुना का छः होगा ना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा बासठ होगा, तो यहाँ पे बासठ कर लीजिए, कितना होगा आपका आंसर बासठ होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको बोर्ड के एग्जाम में सवाल को करना रहता है, देख लीजिए पूरा एकदम डिटेल से। यदि आप इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में जितने क्वेश्चन करा रहे हैं इसी प्रकार से आप वीडियो को देखते रहेंगे और प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको गारंटी देते हैं कि बोर्ड के एग्जाम में सत्तर में सत्तर नंबर आप आसानी से मैथ में ला सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।